नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Govt Helpline YouTube channel पर। दोस्तों, अगर आप भी एक सरकारी नौकरी लेने का सपना लेकर बैठे हैं या फिर आपके भी मन में एक सरकारी नौकरी लेने की इच्छा है तो यहाँ पर आप सभी लोगों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पर वन विभाग भर्ती 2023 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो यहाँ पर जारी हो चुका है और आप इस नोटिफिकेशन की मदद से एक आवेदन है जो भर सकते हैं, चाहे आप भारत के किसी भी राज्य में रहते हैं। मैं आपको बता दूँ, इसमें आपकी कोई भी परीक्षा या फिर कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा। ये भर्ती है जो बिना परीक्षा सीधे मेरिट के आधार पर होगी, जिसमें आपका आसानी से सिलेक्शन होने वाला है। तो आपको कैसे आवेदन करना है ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि प्यारे भाई और बहनों, यहाँ पर जो आवेदन करते समय अगर आपने छोटी सी भी गलती कर दी तो आपका आवेदन पत्र है वो पूरा का पूरा रिजेक्ट हो जाएगा। तो आपका आवेदन पत्र रिजेक्ट हो गया तो यहाँ पर दोबारा इसमें आपको आवेदन करने का कोई भी मौका या फिर कोई भी आपको यहाँ पर मौका नहीं दिया जाएगा। इसीलिए आपको जो आवेदन पत्र है वो सावधानी से भरना होगा। तो आपको मैं बताऊंगा कैसे आवेदन करना है। और मैं आपको बता दूं, अगर आपकी आयु सीमा 18 वर्ष से अधिक है तो ही आप इसमें जो आवेदन कर पाएंगे। और इस भर्ती की एक खासियत यह है कि आप अपने ही पंचायत में नौकरी कर सकते हैं, आपको दूर कहीं जाने की जरूरत नहीं रहेगी। अगर आप भी यहाँ पर, मैं आपको बता दूं, इसमें ये और एक और बड़ी खुशखबरी है, और यहाँ पर आपका एक भी रुपया फीस नहीं लगेगा, 100% फीस फ्री आवेदन है जो यहाँ पर आप कर सकते हैं। आपके पास में एक ऐसा बहुत ही अच्छा मौका है जिसमें आप 8वीं पास, अनपढ़, 5वीं पास, 10वीं पास, 12वीं पास सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी भर्ती है जो आ चुकी है। आप इसमें जल्दी से अपना जो आवेदन पत्र है वो भर दीजिएगा। तो आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे आवेदन पत्र भरने में, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा और आपको कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी है वो भी समझाऊंगा, जिससे कि जो आपका आवेदन पत्र है वो सही से भरा जा सके। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं, यहाँ पर आपकी जो आयु सीमा 18 वर्ष से होनी चाहिए, जो आपको मैंने पहले भी बता दिया है। और मैं आपको ले चलता हूं बिना टाइम वेस्ट किए सीधा इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर है, जहां पर मैं आपको पूरी जानकारी है जो स्टेप बाय स्टेप करके समझा देता हूं। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप Govt Helpline पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक करो ना करो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर आप एक सरकारी नौकरी लेने की इच्छा रखते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लगाकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं यहाँ पर वन विभाग नई भर्ती 2023 के ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर, यानी कि दोस्तों जो India forest service requirement portal है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं, जहां पर मैं यहाँ पर forest department रिक्वायरमेंट के तहत आपको यहाँ पर आवेदन करना होगा। आपको आवेदन पत्र कैसे भरना है, क्या क्या आपके आवेदन पत्र के लिए आपके पास में डॉक्यूमेंट होने चाहिए, और मैं आपको इसमें सारी जानकारी बताऊंगा। ये फॉर्म है जो कितने चरणों में भरे जाएंगे वो भी आपको ध्यान में रखना होगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपकी कोई भी परीक्षा या फिर कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा, तो आपके दो चरणों में यहाँ पर आपका आवेदन पत्र होगा भरा जाएगा। जो आवेदन पत्र कैसे भरा जाएगा वो मैं आपको इसमें समझाऊंगा। साथ ही में दोस्तों आपके पास में क्या क्या डॉक्यूमेंट होने चाहिए वो भी मैं आज आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप करके समझा देता हूं, जैसे कि आपका आवेदन पत्र है वो आसानी से भरा जा सके।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं, वनों के बेहतर विकास के लिए कटाई को रोकने के लिए कई प्रयास किए जा रहे हैं। यानी कि दोस्तों जो सरकार है वो वनों की कटाई को रोकने के लिए कई प्रयास कर रही है, जिसमें वनपाल, वन रक्षक और सिपाही भर्ती का जो महत्वपूर्ण योगदान है, बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहता है। यानी कि जो इसका महत्वपूर्ण योगदान रहता है, इसलिए ये भर्ती है जो बार बार सरकार निकालती रहती है। वन विभाग भर्ती 2023 के तहत आपको मैं पदों के नाम की बात करूँ तो पदों का नाम यहाँ पर वनपाल का पद है, वन रक्षक का पद है और सिपाही का पद है। और योग्यता की बात करूँ, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की मैं बात करूँ तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन अनपढ़ आठवीं पास, दसवीं पास, बारहवीं पास भी आवेदन कर सकते हैं। और ये जॉब है जो ऑल इंडिया जॉब है, अगर आप भारत के किसी भी राज्य में रहते हैं तो अपना आवेदन पत्र है वो आसानी से भर सकते हैं। अब बात कर लेता हूं नोट में। अब नोट में क्या लिखा है दोस्तों, आपको ध्यानपूर्वक आवेदन करना होगा। नोट में ये लिखा है, वन विभाग बम्पर भर्ती 2023 के तहत सभी पदों पर महिलाओं को विशेष प्रकार का छूट का प्रावधान रखा गया है। बम्पर भर्ती 2023 के तहत नब्बे हजार पदों पर रोजगार समाचार पत्रों में भी प्रकाशित किया गया है। अब मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको कैसे आवेदन करना है, क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट चाहिए वो मैं आपको इसमें बता दूंगा, लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि आप इस भर्ती के तहत यहाँ पर देख देख सकते हैं आप, सभी उम्मीदवारों को निवेदन है कि अगर वह इस भर्ती की योग्यता को पूरा करते हैं तो ही अंतिम तिथि के आवेदन पहले कर लें। यानी कि आपको क्या है कि आप इस योग्यता को पूरा करते हैं तो ही आपको आवेदन करना है, अन्यथा आपको आवेदन करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। क्योंकि आपकी यहाँ पर जो जो मैं आपको इसमें जो आपकी क्वालिफिकेशन बताऊँगा, जो आप शर्तें बताऊँगा, अगर वो शर्तों के लागू नहीं होता है तो आपका फॉर्म है वो सीधा रिजेक्ट हो जाएगा। आपको ये ध्यान में रखते हुए अपना आवेदन पत्र भरना है। ये आवेदन पत्र मैं आपको बाद में भर के बताऊंगा, उससे पहले मैं आपको पोस्ट विवरण के बारे में बात कर लेता हूं। पोस्ट विवरण की बात करूं तो दोस्तों यहाँ पर पोस्ट विवरण में वन रक्षक के लिए तीस हज़ार छः सौ पद है, वनपाल के लिए तीस हज़ार उनतीस हज़ार चार सौ पद है और सिपाही के लिए तीस हज़ार पद है, जो मेरे हिसाब से आपके पास में बहुत ही अच्छा मौका है। हर राज्य से ये बहुत ही ज़्यादा पद है। और यहाँ पर आपकी शैक्षणिक योग्यता, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अब बात कर लेता हूँ। आपको ध्यान में ये रखना है कि आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन से पद के लिए आवेदन करते हैं, उसमें मैं बार बार आपको यही समझा रहा हूँ कि आप कौन से पद के लिए आवेदन करते हैं, उस आपको पद का ध्यान रखते हुए आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन ध्यान में रखनी होगी। अब दसवीं पास है, अगर आप दसवीं पास है, आठवीं पास है तो आठवीं पास है केवल और केवल सिपाही के लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर आप दसवीं पास है तो केवल वनपाल पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर आप बारहवीं पास है तो आप यहाँ पर वनपाल के लिए, वन रक्षक के लिए और सिपाही के लिए तीनों पदों के लिए जो आवेदन कर सकते हैं। अगर आप दसवीं पास है तो केवल दो पदों के लिए जो आवेदन कर सकते हैं। बारहवीं पास है तो तीनों पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं और यहाँ पर आठवीं पास है तो केवल और केवल एक पद के लिए ही आवेदन कर पाएंगे। महिला और पुरुष दोनों यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि केवल और केवल ये भर्ती है जो पुरुषों के लिए आई है, बल्कि यहाँ पर महिला और पुरुष दोनों आवेदन है जो कर सकते हैं।
अब आती है age criteria. Important very very important point ये आपको ध्यान में रखना होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपका एज क्राइटेरिया क्या होना चाहिए। अब दोस्तों कुछ मेरे प्यारे भाई और बहनें कुछ वो यहाँ पर ध्यान नहीं रखते हैं, जो यहाँ पर बिना ध्यान रखे हुए एज, एज क्राइटेरिया का बिना ध्यान रखते हुए आवेदन कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको एज क्राइटेरिया मैं बता देता हूँ, अठारह से पैंतीस वर्ष तक रखी गई है। वन रक्षक के लिए अठारह से चालीस वर्ष तक, सिपाही के लिए अठारह से चालीस वर्ष तक रखी गई है। जो स्पेशल विशेष प्रकार की छूट का प्रावधान मिलेगा उन्हीं को आप पर आप है जो चालीस वर्ष तक है जो आवेदन कर पाएंगे। तो मैं आपको बता दूँ, अब वेतन की बात कर लेता हूँ। तो वेतन आपको कितने में यहाँ पर कौन से पद के लिए कितना मिलेगा वो भी आपके ध्यान में होना बहुत ही जरूरी है। तो आपको बता दूं यहाँ पर वेतन है जो यहाँ पर वनपाल के लिए सत्रह हज़ार रुपये, वन रक्षक के लिए बाईस हज़ार रुपये, सिपाही के लिए अट्ठाईस हज़ार रुपये आपको वेतन है जो प्रति माह मिलेगा। अब आपको यहाँ पर आवेदन कैसे करना है, आवेदन शुल्क की मैं बात करूँ तो आवेदन शुल्क आपको कितना देना पड़ेगा, कौन कौन से पद के लिए कितना देना पड़ेगा, तो सभी पदों के लिए आप है जो किसी भी पद में आवेदन करना चाहते हैं तो आप जनरल से है तो आपको डेढ़ सौ रुपये फीस देनी पड़ेगी। अगर आप ओबीसी, एसटी या फिर एससी फीमेल वर्ग से हैं तो आपको केवल और केवल पचास रुपये फीस है जो देनी पड़ेगी। ये पचास रुपये दोस्तों आपको देने ही पड़ेंगे। आपको आवेदन कैसे करना है तो आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर है जो अपना आवेदन पत्र भर देना है। जो मैं आज आपको इसके जो यहाँ पर इसके ऑफिशियल जो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में इसके मैं जो आवेदन पत्र का जो यहाँ पर वेबसाइट का लिंक है वो आपको दे दूंगा, जैसे कि आप जो अपना आवेदन पत्र है वो आसानी से भर पाएंगे। अब बात आती है आवेदन करने की अंतिम तिथि, तो कल से आप है जो आवेदन शुरू हो जाएंगे। आप दो महीने तक आवेदन कर पाएंगे। इसको आपको ध्यान में रखना है कि आप दो महीने तक ही आवेदन कर पाएंगे, इसलिए आपको क्या करना है, अंतिम तिथि का वेट नहीं करना है, जल्दी से जल्दी अपना आवेदन पत्र है वो भर देना है। तो चलिए, जे आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही में बेल आइकन को ऑन करना भूलिएगा मत और वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए, जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।